वेल्स आप गाईज, I hope you are doing well, अईव वीर, वेलकम देश्ट अलोर फेमिली, तो कैसे हो मेरे दोस्तों मैं आसा करता हूँ, श्यांदर तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंज्योई कर रहे हो, अपनी सेहत फेमिली और प्राइगेधान का आफिसे से रख रहे हो, जीत न कुछ भी सारी चीज़े घंड जाए, बिखर जाएं, पर लेकिन जिंदगी में जो है न, एक बार जो ठान लिया तो वो करना ही करना है, उन्हें देखा है, आप लोग ने देखा होगा, जानवर अगर गाउं में आप लोग जाते हो कभी, या फिर गाउं से आप लोग बिल लिया, तो अगर इस तरीगे से जिंदगी में आप लोगों ने कोई भी टारगेट पगड़ लिया, कि भाईसा आप जान चली जाए, पले ही छोड़ना नहीं है, तो वो वाले कैटेगरी आप लोगों ने पगड़ ली, तो फिर आप लोग को कोई भी आप लोगा ने स्टार्ट करेगा, उससे अंदर तक फील करने की कोशिश तो करो, फिर देखना रिजल्ट कितने शांदार आते हैं, डिसकसन काफी शांदार रहेगा, टक टकी लगा कर देखना, काफी सारी चीज़ा आप लोगो जानने को मिलने वाली है, बेसिक इन्फोर्मेशन के और जो करेंट है, वो कवर करकर मैं आप लोगो बढ़ाऊंगा, कई सारी मैप बेस लोकेशन भी आप लोगो दिखाऊंगा, तो इस तरीके से, आप लोगा मैप भी तयार होता हुआ चलेगा, इसी के साथ में अगर आगे बात करें हाँ पर, तो बहुत सारी important point ऐसे रहेंग तो हमेशा अपने काम को करने के लिए, पिर अपनी जो नहीं कहते हैं सीखने के लिए, या पिर एक तरीके से ज्यान को अरजित करने के लिए, कभी कोई सरम नहीं करने चाहिए अरजितगी में, तो बात करेंगे नीति आयोग के बारे में, इसके द्वारा अभी हाँ पर state health index रिलीज किया गया, यह कौन से नंबर का state health index इसके द्वारे रिलीज किया, यह आप लोग को बताना है, जब यह index रिलीज कियाता है, यहाँ पर जो नीति आयोग है, वो क्या करता है, वो यहाँ पर नीति आयोग को basically support provide कराता है, technical कौन, और इसके साथ में, किसके साथ में discuss कर करता है, आप लोग में देखा होगा ना, कई बार कि हाँ कोई काम आप लोग करना है, कि घरवालों से discuss कर लेते हैं यह एक बार, ठीक है, तो वो चीज़े हैं, बेसिकलिए आप लोग घरवालों से discuss करो, और फिसको काम का आगी करो, तो कोई technical भी होगा, आप जो आप लोग लिए भी कई सारे changes यहां पर किये गए हैं, अगर आप लोगों से पूछ लो में, कि हमारे देश में पहला राज्य कुन सा था, जो language के base पर यहां पर बनाए गया था, तो आप लोग बोलोगे आंदर प्रदेश, किस से अलग किया गया था है, आप भाई साब मदरा से अलग जी आप लोग यूज कर रहे हो जी, हमको भी बता दो जी, हम भी थोड़ा सा जान लेंगे जी, तो बता ये कौन सा जी आप लोगा चल रहे है, तो ये जो जी है, जो आप लोगा चल रहे है, अभी में बताऊंगा कि उसकी speed क्या है, और अगर 5G आप लोग यूज करेंगे, तो उसकी speed क्या होगी दोनों में difference कितना होगा एक तुक्का आप लोग मार ये देखता हूँ कौन से ही तुक्का मारता है तार तुक्का मार मुका फिर बाकी में आप लोग को detail में बताऊंगा ही joint exercise के बारे बात करेंगे इसमें net zero emission की बात की हमारे द्वारा प्राइमिस्टर मोधी साब के द्वारा 56 इंस का जो सीना है वो चोड़ा तान करके बोला गया कि हम लोग 2017 तक हाँ पर चीज़ अचीव करेंगे तो ये भी गर्व की बात है सब के बस की बात नहीं है अब यहाँ पर अचीव कितना करेंगे तो तो देखें जैसे जैसे हम लोग इस टैप उठाएंगे उसके base पर चलेगा पर लेकिन उसको announcement कर देना जैसे आप लोगों ना बोलते कि हाँ हम लोग यहाँ पर अपना target अचीव कर लेंगे इस साल तक तो आप लोग बोलोगी हाँ इस साल में selection होना है तो यह कोई असान काम नहीं होता है कि सब के सामने लिख कर चिपका देना कि selection होगा तो भाईसा भी इस साल में होगा तो वह वाली बाते में आप लोगों बोलों ठीक है तो यहाँ पर हम लोग को अचीव करना है यह क्या करना है बिसिकली कितना trillion हम लोग को requirement होगा इसको अचीव करने के लिए यह आप लोग को बताना है अब यहाँ पर एक typhoon था जिसका नाम था रे या फिर आप लोग राए भी बोल सकते हैं इसका नाम यहाँ पर यह जो नाम है इसको एक और लोकल भासा में बोलाता है इसको फिलिपिन में एक नाम से हो आप लोग को नाम बताने है लगबग 388 के गरीब लोगों की जानगी इसके विसे किस एरिया में आया और और भी कैसारी basic information में आप लोग से distance करूँगा तो lecture तो यार काफी interesting रहेगा enjoy के लिएगा अच्छे से चीजों को हस्ती हस्ती खेल खेल में काफी कुछ आप लोग सीख जाओगे और इसकी चलते lecture को अच्छे से enjoy करते रहेना जहां पर लगे doubt है तो हाँ पर बताना आगे आने वाले time में फिर doubt वगेरा clear हो जाएंगे तो आईए आगे बढ़ते हैं एक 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 करकर एक एक article को cover करते है जो first article में आप लोग से cover करने वाला हूँ यह है करनाट का और महलास्टे के बीच में एक issue तो यह है basically बेला गवी इसको आप लोग बेल गाओं के नाम से भी जानते हैं यह जो लडाई है यह काफी रंबे समय से चल रही है और बार बार यह news में रहती है तो आज इसकी कहानी खतम कर देंगे आगे से कभी भी news में आएगी तो आप लोग confusion नहीं रहेगा इस तरीके से पूर आर्टिकल कवर करने वारे है तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर location देखेगा और फिर सारी सीज़े हम लोग एक एक कर कर देखेंगे काफी important topic है यहाँ पर यह interstate relation के बारे में आप लोग यहाँ पर बात कर सकते है तो इस तरीके से एक राज़े के साथ में दूसरे राज़े के relation कैसे है तो उसके ओपर GS paper 2 के अंदर यह topic आप लोग का cover हो जाता है और यह हैं यह आपर यह जो बेलगाओं है इसका area उपर आप लोग को महारास्था देखने को मिलेगा और नीचे है करनाट का यह बेलगाओं वाला area जो है वो टच करता है हाँ आपर गोवा को भी एक side में तो यहनके अगर इसको अलग से हम लोग एक area माने और बोले कि इसको किस-किस area के साथ में टच कर रहा है आप लोग यहाँ पर जानते हैं तो यह काफी important area है जो कि काफी जदा controversy में रहता है controversy का reason का है तो मुद्दा समझेंगे detail में controversy का reason यहाँ पर यहाँ है कि जब भी कोई election होते है तो सारे ऐसे issue जो है वो election में आगे किसी को reservation देना है religion के नाम पर लड़ाई करवानी है या फिर कोई भी issue अगर किसी को अगर उठाना है तो यह सारे election के लिए इनको reserve रखा जाता है कि election आने तो तब इन मुद्दों के बारें बात करेंगे तब यह तो जनता बढ़केगी यह आज केट में करनाटका के अंडर में है पर दिक्कत की बात यहां पर यह है यार यहां 90% जो जनता है basically वो मराठी लेंग्वेज बोलती है 80-90% अगर आप लोग जनता है यहां पर देखोगे तो यहां पर उसके चलते हैं यह पर यह particular जो रीजन है यह यहां पर करनाटका की जोली में डाल दिया अब करनाटका की जोली में तो डाल दिया पर लेकिन जो लोग हैं वो भी चाते हैं कि यार हम भी हाँ पर बरनाटी लेंग्वेज बोलते हैं अभी महरास्ता के द्वारा बात करें तो section 21 जो है act का उसके basically उसको invoke किया गया यानि कि उसको implement करने की कोसिस के गई और इसके द्वारा यहां पर ministry of home affair यानि कि गरहा मंतराले के पास में यह गई और इनके द्वारा बोला गया यार देख गरहा मंतराले भाई यार यह area हमारा है इसको हमें पकड़ा दे बहुत दिन होगे यार जमनला माता पच्ची करते वे यह करनाटवा के अंदर है और हमारे लोग है यहां पर तो यह area हमको क्यों नहीं दे दिता तो यहां पर इसके द्वारा बोला गया इसी के साथ में हाँ पर urban settlement भी है जैसे बेला गवी हो गया, कारवार हो गया और इसी के साथ में हाँ पर निपानी ठीक है तो यहां पर यह particular area में लगभग total मोटे मोटे तोर पर अगर बात करूँ तो मोटे मोटे तोर पर लगभग आप लोग बोल सकते हैं साथ लाग के करीब जो यहां पर जनता रहती है तो यह area जो है आजादी से पहले यह मुंबई के पास में था लेकिन आजादी के बाद में यह करनाटर के पास में पहुँच गया तो इसी के ओपर यहां पर पूरा जहें माहुल गरमाय हुआ है object location यह red मैंने आप लोगो दिखा दिया तो यह इतना बेसिकली हाँ पर दिक्कत देखने को मुलते है कि यह लाल-लाल हो गया बेचारा सारा ठीक है कहने कही है कि दिक्कत काफी जाता है है आप अब इमा आप लोग को बता तो यहाँ पर condition क्या है आप लोगो मैंने बता है अभी हाँ पर की maximum जो लोग है वो Marathi language बोलते है और यह जो Marathi language बोलने वाले सारे लोग है यह चाते हैं कि Maratha में हाँ पर इस reason को जो है वो include कर ले जाए क्योंकि एक time था जब यहाँ पर यह Maratha के पास में था अभी हाँ पर यह आ गया करनाटका के पास में तो history तो आप लोगो देखने को मिलेगी पहले Maratha के पास में था अब करनाटका के पास में आ गया और इसको वापस माग रहे हैं तो पहले हाँ पर आज केरे में जिसको आप लोग करनाट का बोलते हैं, पुराने जमाने में यान की बाबा आदम के जमाने में हम लोग इसको महसूर बोला करते दिया, ठीक है, आप लोग ने सुना भी हो गया ना, M-Y-S-O-R-E, तो ये महसूर नाम का इस टेट हो अगरता थ तो बाद में इसका नाम चलके करनाट का कर दिया गया, तो ये जो महसूर से करनाट का वा उसी के साथ में इसको इंक्लूड किया गया, तो पहले हाँ पर ये महसूर था, अभी हाँ पर करनाट का है, पर लेकिन लड़ाई के है, लड़ाई आप लोग को बताएं मैंने, कि 80% के गरीब जो population है वो Marathi language बोलती है और उसी के चलते हैं यहां पर चाते हैं कि वो Marathi speaking लोगों के पास में चलिजे अब दिक्कत कह है अब यह बताओ Marathi वाले चाते हैं कि हमारे पास में आजे करनाट का वाले चाते हैं कि जो हो गया हो गया अब छोड़ो साइड में मिट्टी डालो इसके ओपर हम ना करते हैं कुछ बीटे है जो चल रहा है बड़ी है चल रहा है ठीक है तो इनके द्वारे यह बोला गया अब यहां पर मुद्धा क्या है मुद्धा यहां पर basically यह निकल के आता है कि जब भी कोई political party जैसे कि सिवसेना के बारे बात के लिए यह फिर यहां पर NCP के बारे बात के लिए तो time to time इसमुद्धे को उठाते रहते हैं और जब भी कोई समुद्धे को उठाएगा तो यह market में आएगा और जब भी यह market में आएगा तो यह आप लोगे सर में दर्द करेगा कि यह क्या आ गया जिसने सुन लिया उसक कर पस्ताएगा कि यह क्या आ गया तो इसलिए ऐसी कोई भी अगर जिंदगी में चीजे हो जो कि लगे बार बार सामने आने वाली है कोई ऐसा topic को को यह से दिक्कत हो उसको नहीं एक बार बैट कर खतम करी लेना चाहिए वरना फिर से आगे सर में दर्द करेगा तो इसलिए मैंने आप लोग यहाँ पर डिटेल में बताएगी कंडिसन क्या है और यहाँ पर अक्चुल में चल क्या रहा है और यह करना क्या चा रहे हैं तोड़ा सा ओर जूम करकर अगर आप लोग इसको देखना चाहते हैं तो यह exact area आप लोग को ऐसा कुल देखने को मिलेगा आप लोग हमको देदो मुराटी लेंग्वेज बोलने वाले लोग तो यहाँ पर दोनों को आपस में एक तरीके से मेल जोल करकर आपस में रिटन कर लेते हैं तो बोला था नहीं हाँ पर लगबग 260 गाम है वो मांग रहे हैं कितने 814 गाहों मांग रहे हैं तो इसके चलते ह हां पर यह भी इशु चलता हुआ काफी लंबे समस्य से आगे बढ़ रहा है हाँ अब मैंने करनाटक की बात बता दी क्या चारह है और मारास्ता की बात बता दी क्या चारह है पर लेकिन अभी हां पर जानते हैं सेंट्रल गुर्मेंट के गवरे हैं हां पर एक कमिटी गया यार इसको ढंसे चीजों को solution निकालो कि आखिर चक्कर क्या इसको अच्छे से देखते हैं महाजन कमिटी के दौरा क्या क्या गया कुछ विले जैसे थे कारवार हो गया इसी के साथ में हापर हलियाल हो गया और यहां पर यह सुपार ना ठीक है तो यह तालू का है करनाट सवाले पोज़ गये इशु को लेकर सुप्रीम कोड के अंदर में अब सुप्रीम कोड बोलने लगा यह चोड़ी चोड़ी बात है मेरे पास तो लेकर आया मत करो एसा है मुझे ओर वही बहुत काम है ठीक है चोबिस घंडे सर में दर्थ कभी कुछ कभी कुछ चैचैप है अरे कुछ धंगे काम कर लेने तो यार लोग वैसे ही प्रेशाने वेचारे उनकी न्याई कर लेने तो उनके लिए तो अपने आप नीनिकर इसको अपना अप सुल्जा लो ठीक है बात बात पर सुप्रीम कोड चल देते हैं उठागे अपना टंडेरा ठीक है ऐसे मताया बो सुप्रीम कोड चल कर अगर पचास साल बाद फिर होगा और मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूंगो तो हो सकता है उस टाइम पर भी फिर कुछ ऐसी चीज़े हैं वो लोग डिसन्स कर रहे हो कि ऐसा कुछ हुआ था ठीक है तो इस्व अभी चलते रहेंगे तो अभी आप लोगो टोफिक समझ में आ गया तो फिर जो भी होगा उसको आगे देख लेंगे वैसे आगे भी आप लोग लेक्चर सुनते रहोगे ना 2070 तक पता चला चोड़ कर भागे फाट चोड़ कर तो नहीं वागोगे ना लेक्चर सुनते रहें ना पढ़ाता रहो हमारे देश में जब देश आजा दो 1947 में तो लगबग 550 से भी राजा रजवाड इते जाद है उनको मिलाकर एक जगह है सर्दार बला भाई पटेल जी के दौरा टंडा बोरी उठागर उनके बीचे लगे तब जाकर ये सारी एक जगह हट आए सब अपने अरया में मसते सब सब्सक्राइब करें तो समझ में तो कुछ आनी रहा था कि कैसे कैसे डिवाइड करेंगे तो बोले कि ABCD नाम रख देते हैं पहले का A, दूसरे का B, तीसरे का C, चोथे का D और इनको मतलब गूरूप बनाएगे ठीक है कि A में कोन आएगा, A में वो आएगे कि जो की गवर् प्रिंसलिय प्रोविंस है यह तो governor थे यहाँ पर अंग्रे जो के, यह पर प्रिंसलिय प्रोविंस थी वो देखने को मिलेगी आप old को, यहाँ पर कई सारे cheap commissioner वाली प्रोविंस आगी जो की Britishseenvia और कुछ यहाँ पर princely भी आप लोगो देखने को मिलेंगे जो बच प्रफिर नहीं देते हैं अगर बोलू लेक्चर को लाइक कर दो उसमें तो कुछ भी फट नहीं लगता है अब वह देखो लगवाद 20-25,000 लोग देखते हैं और लगवाद 4-5,000 लोग लाइक करते हैं अगर बात करें हमने सोचा था कि यार राज्यों को डिवाइड कर देंगे पोलिटिकल और हिस्टोरिकल बेस पर नहीं की पोलिटिकल और इस्टियों को जान में रखते हुए ठीक है बगया यह राज्य है अपना ही तो देश है आर कहीं भी पड़े रो ठीक है अपनी जिंदि और क्या चाहिए फिर कौन महरास्ता कौन गुजरात कौन उत्तरपरदेश और कौन तमिलाडू कौन करनाटका और कौन आसाम अलब है तो पुरा देशी ना तो इंजोए करो तो यह सोचा था पर लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं फिर यहां पर क्या होते है नए नए-नए पोल पड़ेगा इस टेट को रियोर्गेनाइज करना पड़ेगा तो उसके चलते हैं एक कमिटे बना दी कमिटी थी 1948 में जिसका नाम था इसके धर कमिटी कई बार एक्जाम में पूछ आ चुक है मत बोलना फिर कहां से आ गया क्यों क्योंकि पढ़ा चुक हूँ ठीक है तो यहा यहां पर अगरिकल्चर कैसी हो रही है ठीक है रेतेली जमीनी है यहां पर अग्रिकल्चर ठेटी करने लाएक अच्छी जमीन है उसके बेस पर देख लो ना आपको फालत में लेंग्वेज के पिछे बड़े हो तो यहां पर इनके द्रा बोला गया कि ठीक है ऐसा नहीं आप लेंग्वेज के बेस पर नहीं करते हैं लेकिन लोग फिर भी नहीं माने फिर माह पर घ्रीमुर्वती आगए जो कि एक महरत ही आप लोग बहुँ सकते हैं हमारे देश के तो यहां पर जेवीपी के नाम से इस पर पट्ट भी सितरा महिया तो यहां पर तीनों एक काफी important personality आगे उन्हेंने बोला कि हमी solution निकालेंगे इसका तो 1948 पर फिर एक committee बन गई चलो यह आप लोग solution निकालो इनके द्वारा भी अपनी report submit कर दी ठीक है तो इनके द्वारा भी जो idea था language के बेस पर राज्य को डिवाइड करने का रिजेट कर दिया कि नहीं यार यह काम क्या चीज़े नहीं है language वेंगे इसको रहे देते हैं वरना बहुत ज़्यादा है divide हो जाएगा देज अरे यार इतनी language है अब सब अपने अपने area को बोलेगे कि हमारा राज्य बनाओ हमारा राज्य बनाओ कहां कहां तक राज्य बना पता चला फिर से आपर वीजा लग रहा है कि राज्य से जाने में दूसरे राज्य में तो कुछ भी हो सकता था नया नया राज्य नया देश बना था यार तो इसलिए लग रहा था कि यह फाल्तु की चीज़ों से थोड़ा distance बना कर रखते हैं लेकिन बनाई तो कब तक बन फिर से आपर थोड़े आगे बड़े 1953 में फिर से इस्टार्ट होगे तो फिर लगा कि यार कुछ न कुछ करना पड़ेगा तो काफी ज़या प्रोटेस जब वे 1953 में तो गवर्मेंट ऑफ इंडिया के दार बोला गया चलो यार देखी लेते हैं क्या करना हैं तो पहला linguistic जो इस्ट चलता चलता अभी हम लोगों ने 2014 में आकर आंदर प्रदेश से अलग करकर अभी हाँ पर तेलंगाना को अलग कर दिया तो यह होती ही language की कलाकारी यानिके language जो है आपर कुछ अलग ऐसे इस्ट बन जाते हैं कई बार कि वो और जज़दे डिवाइड करती हैं आपर चली जाती है तो यह इस्ट आप लोगों के सामने आप लोग आओगे तो बाईस दिसंबर 1953 में एक और कमिशन यहाँ पर बनाएगा जिसका नाम थे हाँ पर फैस अली कमिशन तो फैस अली कमिशन जो उसने बोला कि हां यार देखते हैं कैसे कैसे डिवाइड करना है तो उस अब जैसे जैसे इसने गोला कि सोले राज्या बना दो तीन युनेंट आटरी बना दो अब यहाँ पर गवर्मेंट को वह भी सारी सीजे अच्छी नहीं लगी पर फिर भी इसकी काप सारी बाते माल ली उन्होंने क्या किया चोदे तो राज्या बना दिये और छे इसके बारे में कभी भी कुछेगा नॉर्मली तो याद रखेगा ये फैस अली जो कमिशन है यहाँ पर ये इसकी रिकमेडेशन आई उसके बेस पर यहाँ पर चीजा आप लोगो यह ऐसी देखने को मिली तो कन्फूजन मत रखना कोशन कई बार बन चुके हैं फिर बोलते कोशन काँ से बन जाते हैं अभी बार यहाँ पर यह चीजह यार ठमी तो नहीं अभी 2014 में मैंने बता है आप लोग क्या हुआ था अभी हाँ पर तेलंगाना को अलग करके आंदर प्रदेश से अलग राज्य बना दिया ठीक है अभी हाँ पर अभी कुछ दिनों पहले की बा उसके अलग अंदर से यहाँ पर सिट्जन सिब रहे हैं, एक अकेला राज्य जो खुद की सिट्जन सिब ले बैठा है, जबकि ओ लेडी सारे राज्य हमारे अच्छे से चीज़ों को इंजोय कर रहे हैं, तो इसको यहाँ पर हटाया गया, मुझे परसनली चीज़े पसंद आ आज नहीं आते हैं, तो ऐसे चीज़े आप लोगों को देखने को मिलती रहती है, अभी स्टेट उप जम्मो एंड कास्मीर के बारे में अगर मैं आप लोग से बाते करूं, तो यहाँ पर आप लोग को देखने को में लगा, पहली बार हमारे देश में ऐसा हुआ, कि स्टे लंगाना अलग किया गया, तो 29 राज़े होगे, आंदरफरदेश में से निकाल कर, फिर यहाँ पर क्या गया, एक और राज़त है, आपर जम्में कास्मीर उसको तोड़ कर क्या कर दिया, तो अभी 28 राज़े होगे, फिर एक माइनस हो गया, हमारी कंट्री में अब यूने टैर्टरी कितनी हो गई है, तो 8 हो गई है, क्यों? क्योंकि जब यहाँ पर दो यूने टैर्टरी नहीं बनी थी, उसके बादें फिर क्या किया गया, दादार रेन नगर, हवेली और दमन अन दीव जो था, उसको मर्ज़ कर दिया गया एक यूने टैर्टरी में, तो कहने का तो आज की डेट में हमारे देश में टोटल मिलाकर 28 28 राजे हैं और 8 उनियन टेटरी है अब यह मत बोल देना कि सर समझ में नहीं आता कहां से 28 राज जाओगे राट उनियन टेटरी होगी कई सारे बच्चे नया नया देखने स्टार्ट करते हैं तो उनको इशू हो जाते हैं तो मुझे लगा कि थोड़ा डिटेल ना बता देते हैं तागी confusion दूर हो जाए आप लोगे और चक्सो खुल जाए तो यहाँ पर दो टोपिक कवर करा दिये एक तो बेलागवी वाला समझनी है तो पॉलटी में जाकर लेक्चर देख लेना हाँ पर ओर डिटेल में ने सारी चीज़े पढ़ा रखिए कि कैसे कैसे हमारे कौन-कौन से राज्य बने तो सारा डिटेल है बहुत अच्छे से बढ़ा रख है कोई confusion नहीं होगा चक्सो आप लोगे खोल जाएंगे तलिए अब आगे चलते हैं कई बना slip हो जाती है तंग slip हो जाती है कुछ ही बोलो यार मतला होता तो हो यह चागू खरबूजे पर गिरेगा कटेगा खरबूजे ठीक है आगे चलते हैं important article है आप लोग देखते हैं Indian Express के दोरा काफी detail में cover किया गए हाँ पर 5G के बारे में बात किया रही है तो समझते हैं आखिर क्या मुद्ध है और कैसे कैसे चीज़ों को implement करने को किया जा रहे हैं यहाँ पर बात करेंगे हम लोग scientific innovation और इसी के साथ में discovery के बारे में तो science और ने साल के बता हो ठीक है सारी चीज़े मेरे सही लिया करोगे क्या कुछ खुद भी दे दिया करो हैं अपने सेलेक्शन करकर देओं मुझे लाला कर कि हां सर यह लो आपका गिव्ट है ठीक है तो यहां पर बात करें तो आप लोग देखे अपना पैटन अच्छे से फोलो कर लोग ने जो एसलीवी फांडेशन डे सेलीवेट किया था उस टाइम पर मैं वीडियो बेजना भूल गया था तो सर मैं आपनी सेंड कर दूगया आप लोग सेंड कर सकते हैं अगर आप लोग लगता है ठीक है आप लोग उसको टेलीग्राम पर सेंड कर दीजे मैंने आप लिंक भी बतायते हैं आपर वो था वीर 24 वीर 24 तालिया ठीक है वीर इसी के साथ में फिर 24 लिए देना और फिर तालिया तो यहाँ पर आप लोग सेंड कर सकते हैं यह आप लोग जो भी अगर आप लोग वीडियो लगें कोशिस करूँ कि 2-3 मिनट से जादे ना हो फिर उस यह सारी बाते हैं आप लोग मेरे साथ में सेर कर सकते हैं कोशिस करिएगा कि 2-3 मिनट के अंदर अंदर यह ठीक है यह नहीं कि बस बैट कर फिर पूरी राम खानी सुना रुग है पता चला मेरे लेक्टर से भी लंबी बना दिया आप लोग लेना अगर आप लोग को लग सबस्क्राइब करकार जानगे एक लगा कई सारे बच्चे कहीं जिन से बोल रहे हैं तो मैं नहीं लगा कि आप लोग को बता जिता हूं तो वी 24 टालियान के नाम से हैं आपर तो यहां पर आप लोग तो चीज़ों को थोड़ा संभाल लेना ठीक है आगे चलते हैं नेस्ट न्यूस की और यह बात करते हैं आपर डिपार्डमेंट ओफ टेली कम्मुनिकेशन की बारे में इसके द्वरा अनौंस के गया है मेजर जो मेट्रोस हैं हमारी कंट्री के अंतर बड़ी-बड़ी देश में हम लोग ने 1G, 2G, 3G अब तक तो 3G पर भूम रहते हैं अब जाकर यहां पर 4G आई है और 4G पे भी स्टाटी हुई थी धंक से तो भी इंप्लिमेंट हुई है कहीं सारे जगे पर अब तक भी नहीं पहुँची एकदम 5G आगी तो 5G हमारे देश में ऐसे लाई ज लगी परसनली मुझे तो यहां पर 5G एक 5th generation technology आप लोग देखने को मिलेगी तो यह जो technology आप लोग यहां पर देखने को मिलेगी इसी के बेस पर machine इसी के बेस पर object और device जो है वो फिर उसी के बेस पर यहां पर बनाए जाएगी क्योंकि आप लोग ने देखा जो फोन आप स्टार्ट हो जाएंगे market के अंदर में तो यह लगेगा कि जैसे जैसे आगे चीजे बढ़ती रहेंगी हो सकता है 5G वाला हो मैंने चेक निखे वैसे है ठीक है तो पता नहीं मतलब लगा मुझे ओन नहीं होगा अगर इतने advance हो बना दियो तो कोई पता नहीं देखे तो यह आपर 20GB पर सेकिंड आप लोग को मिलने वाली है यानि कि 20 गुना ज़्यादा आप लोग को speed मिलने वाली है तो एक काफी धांसू यह experience आप लोग को रहने वाले है यानि कि आने वाले टाइम में जो आप लोग को वीडियो देखना और ज़्यादा आसान हो जाएगा आप ल सब्सक्राइब में लेकर रहे थे वंजी इससे पहले इंटरनेट नहीं वा करता था सोचो आप लोग कैसे दुनिया चलती थी लोगों की ठीक है ना इंटरनेट थे ना फोन थे मैं तो क्याता हूं बहुत अच्छे से चलती होगी सांती में अच्छे से इंज्य करते रहते ह हो मैसेज आ यह हो गया मेल आया पदा नहीं क्या गया यार ऐसी होगी जिन्दी यह सालगता है कि जोड़ चाड़ के सब चीजे हिमाल्या पर चला जाओ और कहीं सांती साइक मतलब हाँ पर कोई कमरा हो और अराम से लेट कर अपना जिन्दी को वे अतीत करूं ठीक है कभी अ एसके ऊपर थोड़ सा ग्रेंट डाल डिया जिसके वेशसे तोड़ी लेट चल रही है अगर बात करें यहां पर जो फोर्जी के बारे में तो यहां पर इफ्रेंस था यहां पर तो इक तरीका यह एन लो भी चइली कम्युनिकेशन वाकर तो पुद टेक्स मेंसिगी श्तार मतलब यह की चीज़े आगे बढ़ती है आप लोग को नज़राएंगे बिलकुल पैटन में तो 5, 1st G, 2nd G, 3G, 4G और 5G तो यह सारी जो G आ रहे हैं हाँ पर अभी इनमें अलग-अलग पैटन आप लोग को देखते हैं नज़राएंगे जैसे अब यहाँ पर जैसे 4G आपस में 3D Virtual Reality के बारे में भी हम लोग बात करने लगे थे और जब यहाँ पर पहले हम लोग बात कर देते हैं हाँ पर 3G में तो वोईस और वीडियो कोलिंग के बारे बात करने लगे थे 2G में तो ले देकर कोई मतलब इंटरनेटी चला ले बहुत बड़ी बात थी तो मनलब वोस स्कॉलिंग की बात काफ़ी थी वीडियो कोलिंग के बारे में आप लोग ने 2G में कभी नहीं सुन होगा पर लेकिन 3G में यहाँ पर वीडियो कोलिंग इस्टार्ट होगी और 4G में तो बस क्या करें फोन के अंदरी गुजगे अब 5G में पता नहीं कहां गुजएंगे जागा ठीक है तो मैंने कहने का मतलब यह कि जितना आसान चीज़े हो जाती है इंसान जोयव को उतना ही इंजोय करने श्टार्ट कर देता है और यह आप लोग यहाँ पर देख भी पा रहे है अगर मैं आप लोग कुछ समझा हूँ यहाँ पर कुछ पैटर्न आप लोग समझ पाएंगे एक सब्ध है यहाँ पर आग्यूमेंटेड रियालिटी और दूसरा है यहाँ पर वर्चुल रियालिटी आग्यूमेंटेड रियालिटी के मतलब क्या होता है नोर्मली हाँ पर एक तरीके से कि कम्प्यूटर जनेटेड 3G कंटेंट की बात की जाती है एक तरीके से डिफरेंस आप लोग को समझ में आता है कि कौन सा रियल है और कौन सा वर्चुल है पर लेकिन जो वर्चुल रियालिटी में आप लोग चले जाते है न यह बिल्कुल ऐसा ही है पहली बार मैंने जब मोल में एंट्री की थी तो उस टाइप मुझे ऐसे लगा था मैं अलग दुनिया में आगे हूँ मैं इसकली डिस्टिंग में था और मैं ऐसे एंट्री की हांपर ठीक है तो देखे तो गया एक इधर एलिवेटर चल रहा है इधर से एक एलिवेटर चल रहा है यहां से एक लिप्ट उपर जा रही है ओ भाज साब मुझे ऐसा लिप्ट में कभी बैठे नहीं थे मैं कहां पर आगी हूँ मैं थोड़ी देर तो मैं खड़ा रहा है एक गार थे फिर में उसे पूचा कि अंकल जी मुझे ऊपर जाना है कहां से जाए जाए तो उन्हें ने बूला कि एलिवेटर से चले जाओ अब ऐसा अब लिप्ट में कभी बैठे नहीं थे अब मुझे ल तो ऐसी चीजे मतलब गोती है तो फिर लगता है कि यार यह कैसी कंडिसन हो जाती है नॉर्मली आज की बच्चे जो हो बच्पन से मतलब मोल के अंदर गुम रहे हैं सारी चीजे चल रही है तो उस टाइम पर बाहर आया था निकलके आयटी का पेपर देने आया था आयटी तो के लिए हुआनी एक अलगी चीजे होगी वहाँ पर experience कुछ अलगी मिलने लगे तो चीजे ऐसी कुछ-कुछ यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तो चीजे बहुत सारी होते हैं तो virtual reality का मतलब होता है कि ऐसी चीजे जो normally reality में नहीं वर्चुल आप लोग सारी ऐसा लग अपना experience मजाग मत उडाना ठीक है पता चला कि मेरी मजाग उडाने लोग हो ओक है चलो enjoy को याद तीन वेंड आप लोगो देखने को मिलेंगे low हो गया mid हो गया और high frequency आप लोग के spectrum band यहाँ पर देखने को मिलेगा तो जो low band आप लोग इसके बारे में हाँ पर बोलते हैं उ इसकी नजर आएगी यहाँ पर अलग लग ज्यादे टावर टाइप में आप लोग को लगाने पड़ेंगे यहाँ पर बिल्डिंग में चल रहा है ठीक है फिर दूसरी बिल्डिंग के लिए अलग से लगाना पड़ रहा है तो high speed का मतलब फिर यहाँ पर ही हो जाते है कि अ अगर बात करें टैली कोंग कंपनी के बारे में तो एक कमर्शल जो अगर यूज करना था कमर्शल सेल फोन जो यूजर है ठीक है तो उसके लिए अगर आप लोग बात करेंगे तो यहाँ पर एक स्पेसिफिक डिमांड के तोर पर high speed आप लोग को internet देखने को मिलेगा लेकि अगर बात करेंगे तो एक और high level पर चीज़े होगी यहाँ पर बहुत सारी चीज़े आप लोग को अंतर देखने को मिलने वाली है 5G जितना उपर से दिख रहा है उतना नहीं है एक प्रोपर धांचागत विकास आप लोग को करना पड़ेगा तब जाकर चीज़े चलेगे धांचागत विकास मतलब मैं बोरूँ आप लोग को UPSC की प्रिपेशन स्टार्ट करनी है तो आप लोग को बुक्स लेकर आनी पड़ेगी ठीक है तो वही चीज़े हाँ पर अगर 5G को यूज करना है तो एक सिस्टम करेट करना पड़ेगा जब चीज़े आगे बढ़ेंगी प्रोपर वे में फिर बढ़ा क्यों नहीं दिक्कत क्या है आखिर हम लोग ये काम आगे क्यों लेकर चलें तो फिर यहाँ पर 5G हम लोग कैसे आगे लेकर चल पाएंगे तो पहला तो मुद्द आप लोगो ये देखने को मिलेगा तो उसको देखना पड़ेगा कैसे लेकर चलना है हमारी केंट्री में टेक्नलोजी की आप टूदा माग चीज़े है तो उसके चलते एक थोड़ा सा हड़ल रह जाता है आप लोगो मैं बोलू जिससे आप लोगो देखा होगा जब एपल का लैपक लोग और फिर एपल का फोन लेकर आएंगे तो आप लोग यह चीज़ नजर आइन से एप्पल का लैप्टोप लोग देखे ठीक है उसमें जो चार्जर होता है उसका चार्जर का पॉइंट लग लग देखने को मिलेंगे जो लगाने वाले होते हैं उसमें भी अलग अलग तरीके के आप लोगो नज़र आते हैं तो बोला यह जा रहा है कि 5G जो है वो एक तरीके से इंक्रीज करेगा 5G in India तो यहां पर पोस्ट के इसाफ से आपर देखें तो सारी चीज़ों की इंट्रो प्रेपिविल्टी के इसाफ से देखें हम लोग इसको लेकर चाल सकते हैं पर लेकिन जो इंट्रनेशनल जो है उसका इस्टेंडर के आपर थर्ड जनेशन पार्टनर्सिप प्रोजेक्ट तो यह 5G का इस्टेंडर यहां पर लेकर चलने हैं जो 3GPP है लेकिन हमारा एक अलग हम लोग क्रियेट करने कोश करें तो उसमें भी एक चैलेंज नजर आएगा यह कैसे हम लोग इंटरनेशन इस्टेंडर के साथ में मैच करेंगे अपने आपको और कैसे चीजों को लेकर चलेंगे तो यह भी एक इशो आप लोग यहां पर देखने को मिलेगा ठीक है तो यह कई सारे इशों है छोड़े चोड़े जिनके बारे में आप लोग कम से कम आइडिया रख सकते हैं कोई confusion हो अगर चलते हैं बात करें पटिक्लर यह इसके बारे माँ ने सणोगा टाइफन ठीक है देखने के लिए ठीक है और लेकिन जिसे हमारा cycle होना हुत है तिसे हमारा cycle होन है जिसे हमारे घर का या फिर चाइना वाली ओशन में तो यहाँ पर इसको टाइफॉन बोल देते हैं गई बाग हुरीकिन के नाम से पुगाड़ा रहता है जब आप लोग केरीविन सी में या फिर अट्लांटिक ओशन में जाएंगे इसी के साथ में टोर निडो के नाम से पुगाड़ा रहता है यहाँ पर जब बुनिया वाली या फिर यहाँ पर वेस्ट अफरीका या फिर सुदन यूसे के अंदर जाएंगे तो इसको यहाँ पर टोर निडो के नाम से जानते हैं और विली विली यहाँ पर आस्टिले के अंदर इसको बोलते हैं तो यह एक ही इंसान के अलग-लग ना अब यहाँ पर इसका नाम इनके दर रखा गया टाइफून रे या फिर राय जो भी आप लोग बोलिए तो यहाँ पर इसको ओडेटे के नाम से भी जाना गया फिलिपिन के अंदर में तो यह एक ही इंसान के और दो नाम यहाँ पर रख दिये गए हैं 2021 में यह जो काफी एक खतरनाक लेवल का टाइफून यहाँ पर देखने को मिला लगबग 388 यानिके 388 लोगों की जान लेकर गया तो यह इसी रहे हैं पर अभी काफी ज़्यादे नियूज में आ गया था ठीक है फिलिपिन के अंदर बात करें मैंने बता है लगबग 400 के खरीब लोगों की यहाँ पर जान चलेगी यह अगर location आप लोग देखेंगे तो इस तरीके से आप लोगों के यहाँ पर यह आप लोगों को आता हो न ज़रा है याणि कि हापर फिलिपिन से होता हो है यहाँ पर हो तो इसको विसे हम पर काफी दिक्कत है देखने को मिलें फिलिपिन की currency के बारे बात करें तो been so is the currency है ठीक है तेटी है फिलिपन नीजितंते और मनीला की आप लोग को देखने को मिलें ही जो टाइफून जिसको ट्रोपीकल जो यहाँ पर basic on आप लोग अपन जो नोर्मली बोला जाए तो तो यहाँ पर इसकी जी स्पीड है मोर देन यहाँ पर 1-1-9 किलमेटर पर आर के हिसाब से देखने को मिली याँ कि स्पीड काफी अच्छी कासी थी और इनको अलग-अलग यहाँ मैंने बताया था इसके द्वरह यहाँ पर यहाँ पर यह नाम बरत यहाँ को देखने को मिला वो मैंने आप लोगो बताई दिया तो छोड़ी सी निउस थी पर लेकिन कोशन मन जाता है हालाकि थोड़ी पुरानी थी पर मुझे लगा कि बता देना चाहे क्योंकि छूड़ गई थी ठीक है अभी आगे चलते हैं, next important news यहाँ पर देखते हैं यह जो important news आप लोग को देखने को मिलेगी basically हाँ पर हिंदू के अंदर भी इसको cover किया गया तो बात करते हैं यह news आप लोग को फाइदा पहुचा है कि India और its neighbor, यहनि कि international listen की यह point of port of mapatu तो यहाँ पर mapu 2 जो है यहाँ पर यहाँ पर है यह आप लोग को देखने को मिलेगा किस country के अंदर में Mozambique के अंदर में तो अगर आप लोग exact location देखना चाहते हैं कहाँ पर है ठीक है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं एक सेक्ट अप लोग को exact location में आप लोग को दिखा रहा हूं तो आप लोग चीजों को समझ पाएंगे अपनी country हाँ पर होगी तो यहाँ पर अफरिगा के अंदर जाएंगे तो आप लोग को Mozambique क्यों देखने को मिलेगा और यहाँ पर कॉम्रोज और मियोटे करके जो है बिजमी आईलेंटे चोड़े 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 वो आप लोग को देखने को मिल रहे हैं तो इसके बारे में एक मोटा मोटा आइडिया रख सकते हैं आप लोग बाकि यहाँ पर exact location आप लोग देखते हैं हमारी country जो है काफी ज़धा help करती है लग लग देश की तो यहाँ पर भी हम लोगों ने help की इसी के साथ में हम लोगों ने मोजांबी की हुए हाँ पर military के भी कही सारे equipment प्रोवाइड करें लेकिन अभी बात करें हम लोग थोड़ा सा ओर level पर कैसे बात करें हाँ पर सागर के बारे में यह security and growth for all in this reason तो एक particular यहाँ पर Prime Minister Modi जी का vision है जो आगे लेकर चला गया किस reason में कैसे हम लोगों को security वगरा प्रोवाइड करा सकते हैं और कैसे हम लोग इनको अपने साथ में लेकर चल सकते हैं बस सीधा सीधा मतलब यह कल को चल करना चायने की गोद में ना बैढ़ जाए तो उसके चलते हमारे दौरे यहाँ पर यह mission सागर लेकर आए गया तागे अगर इनको कुछ जुरुत है तो हम को बोले पहले हम इनकी help करें तो आएने सकेसरी के दौरे यहाँ पर पहले भी आरला की help के गयी है अभी मोलदीव हो गया तो यह सारी कंट्री आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी जिसको हम लोगोंने कई बार यहाँ पर जो support प्रोवाइड कराई है सागर मिसन के तहत मिसन सागर जो था 2020 में हाँ पर यह launch कहा गया इसका जो initiative था है आपर COVID-19 के time पर भी काफी large scale पर हम लोगोंने help पहुचाई जिसे मोलदीव हो गया, मुरसस हो गया, कॉम्रोज हो गया, सिसस हो गया इंडियन नेवी के दौरा humanitarian assistance प्रोवाइड कराए गया इसी के साथ में हाँ पर अगर बात करें, मिसन हम लोगों के दौरा जो second number का चला गया सागर मिसन 2, उसमें हम लोगोंने आपर South Sudan, Sudan, Zubuti और Erit area इन particular area में काफी सारी चीजे, INS एरावत को यूज़ के हम लोगोंने सामान पोचाया अब यहाँ पर मिसन सागर तीसरा, यह हम लोगोंने human assistance and disaster जो relief के तैथ यहाँ पर friendly देशों को COVID-19 के टाइम पर support प्रोवाइड कराया, जिसमें Vietnam और Cambodia भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं, इनके ASEAN country को भी हम लोगोंने ले लिया तो काफी large scale पर यह ऐसा area होगी है हमारा, कि अगर बात करें, तो mission जो हम लोग पर है कहीं न कहीं Indian Ocean के तैथ यहाँ पर यह सारी चीज़े हम लोग प्रोवाइड करा रहे हैं, आस पास वाले देश को अब आकिर हम लोग ऐसा प्यों करते हैं, देखिए सबसे पहले तो मैंने वह बता, चाय न जो है काफी बड़ा role play करते हैं, दूसरा, अगर हम लोग support प्रोवाइड ने कराएंगे तो कल लोगो को कोई और support प्रोवाइड कराएगा, ठीक है, तो क्यों न हम लोग भी provide करा द लेते हैं, अगर कहीं पर कोई जरुद पढ़ती है, प्रोवस्यों को, ताकि दिक्कते देखने को ने मिले, इसी के साथ में, जो terrorism है, आपर काफी large scale पर मोजाब लिद्यू के अंदर देखने को मिला था, तो हाँ पर जो terrorist जो group है, Islamic State, जिसको यहाँ पर DAES बोला गया, DAES, त कोई हाँ पर illegal trade कर रहा है, उन सारे मुद्दों को भी रोखने का काम किया गया, इनके द्वारा मिलकर, और इसी के साथ में हाँ पर जब गोवा के अंदर, यह important point बन जाएगा, अभी हाँ जो theme थी हाँ पर discussion की second जो addition था, गोवा maritime conclave का, यह number 2021 के अंदर में, तो हाँ पर सारे जो देशते साथ में इंडियन ओशन डिजन के, तो हाँ पर भी इस मुद्दे पर काफी ज़दा फोकस किया गया, कि कैसे की हाँ पर इन चीजों को रोगना है, ठीक है, अगर बात करें हाँ पर विजन सागर के बारे में, तो security and growth for all in this region, वैसे तो launch के गया थे हाँ पर 2015 में, पर लेकिन आगे चल कर इसके पार्ट बनाने स्टार्ट कर दिये, जैसे 2020 में अलग पार्ट आगया, फिर पार्ट, सेकंड, पार्ट, थर इस तरीके से, ठीक है, तो यह क्या करता है, यह economic और corporation की बात करता है, जो हमारे प्रोशी एरिया के जो लोग हैं के साथ में, अच्छ यह फिर blue economy के बारें बात करें, तो हम लोग इनको मिलकर यहां पर साथ में लेकर चलते हैं, यह बहुत सारे ऐसे area जिसमें हम लोग मिलकर काम करते हैं, और जहां जो आपर जो issue देखने को मिल रहे हैं, उसका solution निकालने की ecosystem करते हैं, तो यह क्या हो गया, यह vision सागर आप लो हम लोग complete कर लेंगे, पर लेकिन हम से अकेले होगा नहीं, तुमको पैसा देना पड़ेगा, तो अभी उसी ही पैसे के बारे में जब analysis किया गया, तो एक नया analysis सामने निकल कर सामने है, कि conference और party के अदर जो target हम लोगों ने रखा था, यह conference और party कहा पर हुई थी, यह UK, यह ग्लास गोप के अंदर देखने को मिले थी, UK के अंदर में, तो उसमें 2070 तक हम लोगों ने बोला कि हम लोग जो है, net zero emission कर देगे, यह जितने हम लोग paid काट रहे हैं, उतने ही paid लगा देगे, कहने का मतलब यह है, जितनी carbon dioxide हम लोग रिलीज कर रहे हैं, उतनी ही carbon dioxide हम लोग करेंगे, ताकि net zero जो है, वो यहाँ पर market में देखने को मिले, इसके चलते जो US के डोलर है, उसके 1 trillion रोकड़ा लगेगा, यानि कि इतना एक खोका लगेगा, अगर आप लोग यह काम खरनाना चाते हैं, आने वाले 10 साल में, तो हमारे घर जो हो खोका विजवा देना, तो आप लोगो काम निबढ़ जाएगा, तो यह बात यह बोलेगी हैं, यह एक इस तरीके सा आप लोगो लेकर चलनी है, तो समझने वाली बात है, सबसे पहली बात यहाँ पर यहाँ पर यह है कि आज की डेट में, अगर बात करें, तो green financing के बारे बात की जा रही है, जैसे हम सब help करें, तो banking वाले आएंगे, micro credit insurance, सब investment करेंगे, यह बिजनसे हैं, वो अपने हिसाब से काम करेंगे, कहां का पर क्या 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 solution निकाल सकते हैं, और यहाँ पर citizen जो है, वो भी अपने हिसाब से pay कर सकते हैं, environment की friendly lifestyle को enjoy कर सकते हैं, यह ऐसा नहीं जिसे मैं आप लोगो से ही use करनी है, अपनी चतों पर solar panel लगा लो, ठीक है, आप लोग क्या करने है, तो coal वाली विजली यूज नहीं करनी है, तो यह आप लोग अभी एक contribution आप लोग के हहाँ पर हो जाएगा, और आप लोग को बिजली को बिजली को बढ़ेगा, अपने घर की बिजली हो गई, अगर बना रहे हो जितनी बन रही है, वाकिए बची कुछी अपना मार्केट में बेज दो ले जाकर एक जोले में भर कर थेले में, मतलब कहने का मतलब ग्रिड सिस्टम लगाने की बात करें न, तो यह ही है, अगर बना enjoy कर जीज नहीं कर ली बच गई तो बेज दो ग्रिड कर रहे है, अगर बात करें सबसे पहले जो green financing के बारे में, तो polluter को pay करने की बात कीई, सबसे ज़्यादा pollution किसके दोरा फैला आगया, तो जो developed country थी, यानिके अमीर जादे जो थे, उनके दोरा सबसे ज़्यादा pollution फैला आगया, तो बोला गया कि तुमको pay करना चाहिए, pollution त पर रुधान लेकर समझेंगे, जैसे आज केरे में मैं आप लोगो को पढ़ा रहा हूँ, मेरी जितनी capacity यहाँ साफ से मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, अब आप लोगों ने मेरे से कई सारी चीजे सीख लिए, आप लोगों लगता है कि हाँ, ये चीजे हम लोगों जिनको लग रहा है टाइम है थोड़ा सा पढ़ा देते हैं रिव्जन भी हो जाएगा जिनको लगता है नहीं टाइम है नहीं पढ़ा पाएंगे उन्होंने वीडियो सेर कर दी तो अपनी अपनी capacity के हिसाफ से काम कर रहे हैं आप पर लोग इसी तरीके सा अगर आप लोग यह पर लेकर आया गया अगर यहां पर यहां पर यह काम करने हैं आप लोगो climate change का मुद्दा रोगना है तो बोला यह गया है कि यहां पर जो भी आज केर में जो चीज़े हैं उसमें develop country को role play करना पड़ेगा डवलप मतलब एक तरी जो अमीर country है ठीक है तो यहां पर develop country को क्या पड़ेगा developing country जो भी नई नई country पैदा हुई है एक तरीके से नई नई अभी अमीर होना इस्टार हो रखी है उनको फाइदा पहुचाना पड़ेगा तो इसके चलते climate change के लिए finance आप लोगो देना पड़ेगा बिना पैसे के नहीं होगा कुछ भी ठीक है कैसे काम चलेगा पर लेकिन अब तक भी यहां पर इनके दोरा अपना काम पूरा नहीं किया गया है डवलफ कंट्री जहां बसते गुम रही है इवन यहां तो डॉनल्ड ट्रम भाई साब तो ऐसा किया कि पैसा यह की नहीं दूँगा पैरिस climate agreement से बाहर निकल जाओगा पैसा नहीं दूँगा भाई साब में बिल्कुल पे ठीक है तो डवलफ कंट्री जो है उनको डवलफिंग कंट्री को पैसा देना पड़ेगा तो डवलफ जो कंट्री है आपर अगर बात करें उनको डवलफिंग कंट्री को पैसा देना पड़ेगा या अमीर देश को गरीब देशों को पैसा देना पड़ेगा ताकि गरीब देश जो यहाँ पर adapt कियागी कैसे आप लोग financing करोगे तो यहाँ पर concrete project के बारे में बात कीगी ठीक है कि vulnerable community को या फिर developing country कैसा पैसा आप लोग यहाँ पर देना है तो Kyoto protocol में बात देगी green climate जो fund है आपर यह basically सामने निकल कराया कि green climate fund जो है यह एक mechanism रहेगी जो की 2010 में establish के गई यहाँ ठीक है तो इंडिया जो है वो push कर रहा है rich country को कि Paris agreement के इसाब से आप लोग 100 billion हो है वो यहाँ पर provide करा हो आगे अगर बात करें हाँ पर global environment fund के बारे बात की जा रही है तो यह implement क्या गया था 1994 में तो यहाँ पर भी बात है की गई था आप इसमें आकर कोई पैसा देगा तो यह सारी बुल्लक जो है खाली पड़ी है इसमें कोई पैसा देने के लिए त्यार गई है अगर इंडिया के बारे बात करें तो financing from domestic resources हम लोग को देखना पड़ा क्योंकि इनों ने तो हाथ उठा दिया पैसे नहीं दे रहें तो अपने घर से भोलने लग या अपने आपी मिलकर कर लेते हैं बाहर से तो पैसे मिलने से रहा ठीक है तो हम लोग ने काम इस्टार्ट कर दिया अगर बात करें हाँ पर दो जो हाँ पर corresponding domestic mobilization कि रहना था वन प्ट्री से फोर बिलियर यहां मिलियन में काम कर रहें तो यहां कि climate change जो finance unit है ministry of finance के अंदर में तो अलग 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 अपने इसाब से काम करने स्टार्ट कर दिया सामने वाले के ओपर dependent रहेंगे तो सारी चीज़े हाँ से निकल जाएंगी इस सारी initiative लेकर आए जैसे कि यहां पर बात के जारे perform achieve and trade pet scheme लेकर आए यहां पर ठीक है इसके तहित यहां पर target किया गया carbon emission को ठीक है increase करने की बात कि foreign capital ताकि FDA ही आ सके हमारे देश में investment करने के लिए इस field में increase के जाए renewable energy solar energy हो गया wind energy हो गया तो इनके ओपर काम के जाए ताकि लोग जो उनको force भी के जाए national hydrogen mission हम लोग लेकर आ रहे हैं ताकि और चीज़े चीज़ों को implement के जाए इसी के साथ में हमारे देश में nationally determined program चलाए गया अलग से कि हम लोग यह चीज़ों को achieve करेंगे जो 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 प्रोडेट है 33 से लेके 35% की बात की जा रही है यहाँ पर लेवल तो साइन 4 में अभी इसको बढ़ाकर 40% यह खरीब कर दिया इसी के साथ में और भी कई सारे achievement है हम लोग अपने अपने लेवल पर काम कर रहे हैं आप अब कितना implement होगा और कितना result आएगा तो देखने वाली बात है एक article यहाँ पर और कवर करा हैं आप लोगे यहाँ पर governance और social justice के बारे में बात करें तो GS paper 2 के अंदर आएगा यह मैं आप लोगो इसलिए जल्दी जल्दी बता दूगा क्योंकि ओलेडी इसको कही बार बता दो बर तो आप लोगो ओलेडी डिसक्स कर चुको मैं इसको तो थोड़ा सा एक overview आप लोगो और मिल जाएगे हाँ पर हिंदू के अंतर मैं ने दो बार आप लोगो को कवर कर चुको है तो यहाँ पर नीति आयोग के बारे में अगर बात करें तो नीति आयोग के द्वारा health के बारे में तो state health index प्रस्तुत किया गया नीति आयोग यहाँ पर develop करता है इसको पर लेकिन world bank जो है वो technical assistance प्रोवाइड कराता है और जो यहाँ पर सला करते हैं यहाँ पर इनिशेटिव एन टी आई और जोंस होपिंग्स जो सेंट्रेम के द्वारा प्रसुत किया गया था हमारी कंट्री की रेंक फॉड़ी सी यहाँ पर नीचे चलीगे थी यहाँ पर अभी अगर बात करें तो इसके बारे में आप लोगों से बात की थी अभी अगर बात करें त तो इनके ओपर यहाँ पर खेला गया अलग-अलग लेवल पर बताया गया लार्ज स्टेट, स्मॉलरी स्टेट और उनिट अटरी तो इहाँ पर किनकी रेंक क्या क्या रही है तो आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं केरला, तमिलनाडू और तेलंगाना इनके दोरा टो किया गया, तो यह पूरा डेटा आप लोग यहाँ पर देखने को मिला, तो इसमें हाँ पर अलग-अलग भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ओवरोल जो है किस-किस के द्वारा टोफ किया गया, यह इतना ज्यादे रेटना नहीं है, यहाँ तो परफॉर्मेंस दिखा मिलना स्टाट जाती है, इसी के साथ में सस्टेनेबल डेवलोपेंट गोल अचीव करना है, आप लोगो तीसरा सस्टेनेबल डेवलोपेंट हेल्थ के बारे बात करता है, वो आप लोग अच्छे से लेकर चलने है, वो आप लोगो धंग से लेकर चलने है, अगर चीजों का पचेव करने है इसी के साथ में जो हाँ पर लिमिटेशन के हैं यहाँ पर नोट कवर्ड क्रिटिकल एरिया कहीं सारे यह को छोड़ देयाता है जैसे नोन कम्मुनिकेबल डिजिस्ट, मेंटल हैल्थ यह एक तरीके से बात करें फाइनेंसल रिस्क प्रोटेक्शन के बारे में कोई बात ही नहीं किये इसी के साथ में विदाउट एनी फिल्ड वेरिफिकेशन यह निके उपर उपर से डेटा उठा लिया धरती पर जाकर देखाने ग्राउंड लेल पर क्या और है यह दिक्कत है देखने को मिलेगी डेटा अगर नियोग अगर नेटरल मोटलेटी रेट के बारे बात करें तो कई सारे ऐसी चीजह है जो छोड़ दे गहीं है ठीक है मों बात करें हां पर तो यह पर बताय जा रहे है थेक्शिय कैसी नसले हैं जिसन हो गया आयूश्मान भारत जो यहां पर परण मंत्री जन आरोग् तो यहां पर तरिको माली जो पर्टिकलर एरिया है उसके बारे में बात करेंगे तो काफी कुछ आज हम लोग ने सकते कई सारे आडिकल होगे आज आप लोगे मतलब हद से जादे आडिकल मैंने कवर कर दिया एक बेलगाउं वाला कर दिया उसके साथ में रियो और इचाटेट पढ़ा दिया इसने डाइम जादे लिया मेरा ठीक है 5G में आप लोगों डिटेल ने पढ़ाई दिया क्या क्या चकर है 5G का तो उसमें कोई confusion आप लोगों नहीं होना चीए इसी के साथ में हम लोगों ने क्या discuss किया मैंने conference of party वाला climate change वाला मुद्दा पूरा आप लोगो बता दिया पैसा कुछ नहीं आ रहा है तो माल मसाला काफी ज़्यदा हो गया तो इसलिए आप quiz जो है वो आप लोग अपने आप से attempt करना हो के तो यहाँ पर आप लोग देशते हैं यह quiz है इसको आप लोग attempt कीजे हलागी मैंने starting को बता जिया था कल का quiz यह है आप लोगो इसको थोड़ा सा पोज कर लिए और फिर इसके बाद में आप लोगो बताता हूँ ठीक है अंसर देना सको रोख के चिटिंग नहीं कर नहीं है ठीक है अब यहाँ पर आंसर आप लोग के सामने का है अब यह है अंसर ठीक है नेक्स लेक्टर में तब तक के लिए जैहिन